Hey everyone, this side Rohit Rathore and you are watching apni kaksha for commerce. So आज हम ऐसे पांच फैक्टर्स पर बात करने वाले हैं जो आपकी प्रिपरेशन को, चाहे EXAMS की प्रिपरेशन हो, चाहे कॉम्पिटिटिव EXAMS की प्रिपरेशन हो या आपकी स्टडीज की बात हो, इन सबको एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाने में हेल्प करती है, आपके रिजल्ट्स में भी इंप्रूवमेंट करती है। आप लोग भी परेशान हैं कि हम कुछ ऐसे फैक्टर्स जो हमारी लाइफ में इंप्लीमेंट करें, इन चीज़ों को इंप्लीमेंट करें ताकि हमारी EXAMS होने वाली है उनमें हमारा रिजल्ट अच्छा हो, हमारा रिस्पॉन्स अच्छा हो, हमारी जो EXAMS है हम उसमें हमारा बेस्ट कैसे दे रहे होंगे। तो ये पांच फैक्टर्स अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको गारंटीड रिजल्ट देखने को मिलेंगे कुछ दिनों में। आपको धीरे धीरे ये चीज़ें रियलाइज होगी कि हाँ, ये चीज़ें मेरे लिए काम कर रही है, ये मेरी स्टडी पे फोकस अच्छा बना रही है, हाँ इससे मेरे मार्क्स इंप्रूव हो सकते हैं। ये सारी चीज़ें आपको खुद को रियलाइज होने लग जाएगी इन चीज़ों पे। तो जल्दी से उन पांच ऐसे फैक्टर्स की बात करते हैं जो आपको इस एग्जाम के हाई पीक टाइम पर बहुत काम आने वाले। पांच फैक्टर में से जो सबसे पहला है शेड्यूल योर डे। जैसे जैसे आप लोगों की EXAMS पास आती जा रही है, आपको जो पीक आवर्स है आपको अपने दिन का एक एक मिनट शेड्यूल करना है। आप ये इंश्योर कर लें कि हमारा एक भी मिनट वेस्ट ना हो रहा हो। आपको अपना पूरा प्रॉपर डे शेड्यूल करना है। इसमें आपको कुछ चीज़ें बिल्कुल अच्छे से फिक्स करनी है। अपने उठने का टाइम, आप लोगों के सोने का टाइम आपको बिल्कुल फिक्स करना है। मिनिमम सेवन आवर्स की स्लीप आपको लेना है। अगर आपको एक रिलैक्स्ड और फ्रेश माइंड से अगले दिन उठ के पढ़ाई करनी है तो आपको अपने अपनी बॉडी को सेम रूटीन में लाना होगा, क्योंकि आपको EXAMS भी दिन में देनी है, आपको दिन में जाग कर ही पढ़ना है, आपको रात में जाग कर पढ़, नहीं पढ़ना है, क्योंकि इससे आप बॉडी का शेड्यूल बिगड़ेगा। जब आप एग्जाम हॉल में जा रहे होंगे तो तब आप थके हुए होंगे, आप रिलैक्स फील नहीं कर रहे होंगे। तो आपको अपने उठने और सोने का टाइम फिक्स करना है, अपने आपको एक प्रॉपर डाइट लेनी है, हमें कब पढ़ना है, कब रिवीजन करना है और कब हमें रिलैक्स होना है, कब स्टडी से ब्रेक लेना है, सारी चीज एक एक मिनट आपका प्रॉपर शेड्यूल होना चाहिए इस पीक आवर में। ये सारे फैक्टर्स मैंने खुद अपने ऊपर अप्लाई करके देखे, इनके रिजल्ट्स मिलते हैं। जब मैं अपने ट्वेल्थ में था, जब मैंने अपने बोर्ड्स दिए थे, तो ये सारे फैक्टर्स मैंने ट्राई किए और इनके गारंटीड रिजल्ट भी मैंने देखे हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कोल्ड शॉवर। अब हमें कैसे भी करके हमें अर्ली मॉर्निंग में उठना है, आपको सात बजे के पहले उठना है और उठने के बाद कोल्ड शॉवर बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है इस टाइम में। अगर आप कोल्ड शॉवर लेते हैं तो इसके भी कई सारे आपको फायदे मिलने वाले हैं। सबसे पहले तो ये आपकी दिन की बहुत बढ़िया शुरुआत होगी, एक अच्छी पॉजिटिव वाइब के साथ चालू होता है तो वो एंड भी पॉजिटिव वाइब के साथ होता है और आपका दिन पूरा बेस्ट वे में आपका पूरा एक दिन निकलता है। अगर आप कोल्ड शॉवर लेते हैं तो आप इस दिन के स्टार्टिंग में फ्रेश फील करेंगे, एनर्जेटिक फील करेंगे। कोल्ड शॉवर जहाँ सबसे ज्यादा हेल्प करता है वो प्रोकास्टिनेशन में। हम जो चीज़ों को टालते हैं, अगर आप कोल्ड शॉवर के नीचे सुबह से जाके अगर आप खड़े होने की हिम्मत रखते हैं तो आप किसी भी चीज़ को कर सकते हैं, अपने पूरे दिन में अच्छे से पढ़ाई कर सकते हैं। जो प्रोकास्टिनेशन होता है हमारा, चीज़ों को क्यों टालते हैं, अगर आप दिन की स्टार्टिंग ही एक अच्छे डिसीजन से करेंगे, आप एक डेयरिंग डिसीजन से करेंगे, दिन के स्टार्टिंग में कोल्ड शॉवर ले रहे हैं तो आपका दिन पूरा पॉजिटिव वाइब्स के साथ जाएगा, आप सारे डिसीजंस अपने ऑन टाइम ले पाएंगे, आपके सारे काम ऑन टाइम हो पा रहे होंगे। थर्ड फैक्टर जो आपको अप्लाई करना है वो मेडिटेशन। मेडिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है जब फोकस लेवल की बात होती है।
तो अगर आप उठ के मिनिमम अपने टेन टू ट्वेंटी मिनट्स अगर आप इस स्टूडेंट लाइफ में मेडिटेशन को देते हैं, इस पीक आवर में मेडिटेशन को देते हैं, तो आपका फोकस लेवल बहुत ड्रास्टिकली चेंज होता है, आपको इसके रिजल्ट्स जल्दी देखने को मिलते हैं। अगर आप ऑनेस्टली अच्छा मेडिटेट करते हैं, आपको मेडिटेशन के कई सारे बेनिफिट्स होने वाले हैं। जैसे पहले आपको गुड हेल्थ मिलेगी। अगर आप इस पीक आवर पे आपको हेल्थी रखना, अपनी बॉडी जितनी ज़्यादा हेल्दी होगी उतने ज़्यादा से आप अच्छे से पढ़ाई कर पाओगे, उतने ज़्यादा अच्छे से आप फोकस कर पाओगे। आपका फोकस लेवल इंक्रीज करने में मेडिटेशन बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। मिनिमम ट्वेंटी मिनट्स आप स्पेंड करो। जब ये चीज़ें मैंने खुद ने अप्लाई की अपनी लाइफ पे तो मुझे भी रिजल्ट्स दिखे इन चीज़ों के। अगर आप ट्वेंटी मिनट्स मिनिमम स्पेंड करते हैं मेडिटेशन पे तो आपको एक पॉजिटिविटी आएगी, आपको फोकस लेवल इंक्रीज होगा, आपको जो कंसंट्रेशन बिल्ड करने में बहुत मेडिटेशन है वो ड्रास्टिकली हेल्प करता है। जस्ट आप बैठ कर अपनी अपनी ब्रीथ पर फोकस करके इन आउट करके मिनिमम ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट स्पेंड करें, इससे आपका फोकस लेवल बढ़ना चालू होगा, कंसंट्रेशन पावर इंक्रीज होगी। पॉइंट नंबर फोर, हमें डिस्ट्रैक्शंस कट करने, कट ऑल योर डिस्ट्रैक्शंस। अब जो भी चीज आपको डिस्ट्रैक्ट कर रही है उन्हें आपको हटा देना है, चाहे वो फोन कॉल्स हो, नोटिफिकेशंस हो, सोशल मीडिया हो या फ्रेंड्स हो। रिसर्च बेस्ड स्टडीज पे देखा गया अगर आप डिस्ट्रैक्शंस कम करते हैं तो उससे आपका फोकस लेवल काफी अच्छा इंप्रूव होता है, आपकी मेमोरी पावर इंक्रीज होती है, आप चीजें मेमोराइज कर पाते हैं। और एक और मेमोरी का रूल है, अगर आप कोई भी चीज पढ़ रहे हैं तो उसे 24 आवर्स के बाद एक बार रिवाइज जरूर करें, इससे आपको वो चीजें रिटेन करने में हेल्प होंगी, आपको चीजें अच्छे से याद होगी, बेहतर तरीके से आप उन्हें एग्जाम में याद कर पाएंगे। तो जो भी चीज आप याद करें उसे 24 आवर्स के बाद रिवीजन करना ना भूलें। आप लोगों को अपने सारे डिस्ट्रैक्शंस कट करने हैं, कुछ टाइम की बात है, इससे आपको अपने रिजल्ट्स अच्छे दिखेंगे, ताकि आप बाद में रिग्रेट ना करो। अगर अगर आप ये पांच चीजें आज फॉलो नहीं करते तो कल आपको रिग्रेट होगा और उन चीजों को कल आप डील नहीं कर पाओगे, चेंज नहीं कर पाओगे। सो फाइनली फिफ्थ आखिरी जो फैक्टर जो इफेक्ट करता है आपके रिजल्ट्स को वो है डिसिप्लिन। अगर आप इस इंपॉर्टेंट रूल को फॉलो नहीं करेंगे तो आपके जो पहले पांच फैक्टर्स है आप उन्हें भी फॉलो नहीं कर पाओगे। अगर आपके अंदर डिसिप्लिन नहीं है, अगर आप डेली अपने शेड्यूल पे काम नहीं कर रहे हैं, डेली आप कोल्ड शॉवर नहीं ले रहे, डेली मेडिटेट नहीं कर रहे हैं, आप बीच में गैप कर रहे हैं, डिसकंटिन्यू रह रहे हैं, तो आप डिसिप्लिन में नहीं है, तो ये चीजें आपको रिजल्ट ला करके नहीं देगी। अगर आप इस रूल को फॉलो करते हैं तो मैंडेटरी आपको रिजल्ट देखने को मिलेंगे, ये गारंटीड है। स्टूडेंट लाइफ में डिसिप्लिन का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप अगर इस पीक टाइम पे अपनी लाइफ में डिसिप्लिन लाते हैं, डेली उन चार रूल्स को अच्छे से फॉलो करते हैं, तो आपको श्योरली इन चीजों के रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे और अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। आपको बाद में अपने ऊपर रिग्रेट नहीं होगा अगर आप इन चीजों को फॉलो करते हैं। डेली अपना एक अच्छा शेड्यूल बनाएं, उठ के कोल्ड शॉवर लें, मेडिटेट करें, अपने सारे डिस्ट्रैक्शंस हटा दें। इन चीजों को फॉलो करने का फोकस स्पैन अच्छा होगा, आपकी कंसंट्रेशन और मेमोरी पावर ज्यादा अच्छे से होगी, इससे आपके रिजल्ट्स पे अच्छा इफेक्ट होगा। आप ये चीजें आगे जाके आपको ही बेनिफिट करेगी, जो आपके रिजल्ट्स होंगे उन पे आपको इन चीजों का बेनिफिट दिखेगा। और एक बेस्ट सजेशन देना चाहूंगा, सैंपल पेपर्स लगाना मत भूलना। हर वीडियो में बोल रहा हूँ, सैंपल पेपर जितने ज्यादा लगाओगे, एमसीक्यू बेस्ड पेपर है इस बार, तो अगर आप सैंपल पेपर्स लेके बैठेंगे भी तो आपको मिनिमम एक घंटा लगेगा एक एक सैंपल पेपर सॉल्व करने में। मिनिमम सात से आठ हर सब्जेक्ट के सैंपल पेपर्स लगाएं आपको सैंपल पेपर्स लगाने में क्वेश्चंस के आइडिया होंगे, किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, नए नए क्वेश्चंस मिलेंगे, शायद वही क्वेश्चन उठ के एग्जाम में आ जाए, ऐसा भी हो सकता है। टेलीग्राम ग्रुप में डेली एमसीक्यूज डाला हूं, अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना। सारी अपडेट्स, नोट्स, सभी चीज मैं वहां पे पोस्ट करता रहता हूं आप लोगों के लिए। और एक बार वो सारी क्विक रिवीजन सीरीज देख लेना ताकि आप लोगों को एक एक क्विक रिवीजन मिल जाए। पूरी business studies की क्विक रिवीजन सीरीज मैंने डाल रखी है, ऊपर प्लेलिस्ट पे भी आ रही होगी, सारे चैप्टर्स की अलग अलग प्लेलिस्ट बनी है, सारी शॉर्ट ट्रिक्स देख लेना, आपको चीजें याद करने में ज्यादा आसानी होगी।